हेलो फ्रेंड्स आज हम लॉलिता इन 1997 के एक हॉलिवुड मुवे एक्स्प्रेंट करने वाले हैं ये मुवी एक बहुत ही कॉंट्रवर्शन नौवल पर बेस्ट है ये मुवी एक सची घटना पर आधरीत है इस मुवी में कुछ चीज़े आपको गलत लग सकती है क्योंकि इस मुवी के कारेक्टर ही गलत है तो चलिए इस मुवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा में कारेक्टर हमबर्ट एक गाड़ी में दिखता है ये इंजोर्ड है और ये चलता जा रहा है हमबर्ट फिर उसके लाइफ की स्टोरी हमें सुनाता है यह कहता है कि लली ता मेरा प्यार थी मेरा सब कुछ थी, मेरी जिन्देगी थी यह जो स्टोरी है यह हमबर्ट की पॉइंट अफ वियू से इसी वज़े से यह ज़रा डियोल हो सकती है आदमी जब अपनी स्टोरी सुनाता है तो अपनी खुद की गलत चीज़े भी रोमेंटिसाइज करकर यह कुछ सही तेरी किसे बताना चाहता है पर आप ज़रा ओपन माइंड रखिये कि चीज़े किस तरह से एक्च्वल में होई होगी और फिर इससे एनलाइज करिये हमबर का बजबन यानिक 1921 हमें दिखता है हमबर कहता है कि जब मैं छोटा था सिर्फ 14 साल का तभी उसे प्यार हो गया था उसके टाउन में एक लटके आई थी जिसका नाम एनाबेल था इसके प्यार में बढ़ गया था इसके बाद इन दोनों के रिलेशन्शिप भी हुई थी एक दोनों दुसरे से बहुत प्यार करते थे पुरा समर इन्होंने एक साथ गुजरा था बहुत सारी मेमरीज इन्होंने बनाई पर एनाबेल को एक बीमारी हो गई इसके बाद हमबर्ड हार्ट ब्रोकन हो गया हमबर्ड फिरम से कहता है कभी दूसरी बार मुझे प्यार हुआ ही नहीं तो हमेशा एनाबेल को ही याद करता रहा इसके बाद उसके लाइफ का वो एक अलग इंसिडन्ट सुनाता है बेता है कि वह वो प्रोफेसर बन चुका था उसे और एक अच्छी सी जॉब मिलने वाली थी जहाँ पर वो टीचिंग करने वाला था हमबर्ड एक इंग्लिश टीचर था और वो फ्रांस जाकर आया हुआ था तो उसे उनके कल्चर पर एक बुक लिखनी थी उसे जॉब को जॉइन करने में थोड़ा सा टाइम था और ये टाइम वो बुक लिखने में बिताना चाहता था थोड़ी शान्ती उसे मिलनी चाहिए इसलिए एक छोटे से गाव में उसके अंकल के साथ हो रहना चाहता था जब उसकी अंकल उसे स्टेशन पर लेने के लिए आए और घर लेकर गए तो उनका घर बरबाद हो चुका था वहाँ आग लगी थी और सब कुछ तबाह हो गया है हमबर्ड को कही ना कही तो रहना है तो हमबर्ड के अंकल उनके फ्रेंड की यहाँ इनका इंतजाम करवा देते है अंकल का फ्रेंड पहले ही मर चुका है और उसकी वाइफ अफ वहार रहती है फ्रेंड की वाइफ के पास खाली रूम है तो यहाँ पर हमबर्ड रह सकता है फ्रेंड की वाइफ का नाम हेज होता है जब हमबर्ड को देखती है तो instantly उससे वह attracted होती है हमबर्ड फ्रांस जा चुका है तो इसे भी यह बहुत यह अच्छा लगता है हमबर्ड को उसका रूम दिखाती है जब हमबर्ड रूम दिखता है तो उसे ज़रा भी पसंद नहीं आता क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मैस होती है हमबर्ड फ्र अपने प्लांस instantly change कर लेता है उसे लगता है कि अब उसी यहाँ नहीं रहना चाहिए हेज भी यह समझ जाती है हेज फिर कहती है कि चलो नीचे तुम्हें एक में जगा दिखाती हो तुम पहले हो देख लो उसके बाद अपना माइंड तुम मेकप करना एक अच्छी सी गार्डन हेज की होती है जो हमबर्ड को दिखाना चाहती है नीचे जब वो उसे लेकर जाती है तो हेज की डॉर्टर हमबर्ड देखता है हेज की डॉर्टर का नाम ही लॉलिता है जो हमारी फिल्म का टाइटल है जब हमबर्ड ललिता को पहली बाद देखता है तो उसे एनवेल की याद आती है एनावबल और हमबर्ड दोनो 14 years के ही थे जब एक दुसरे से उन्होंने प्यार किया था और ललीता भी 14 years की ही है हमबर्ड सिर्फ ललीता के पास रहना चाता है इसी वज़े से रूम लेने का डिसाइड करता है हमबर्ड काम करते हैं ललीता को देखता रहता है उसका एक डायरी होती है जिसमें ललीता के बारे में लिखता है हमबर्ड फिर कहता है कि बहुत सारी लड़कियों में से अगर कोई लड़की तुमें चूज करने होगी तो तुमें यह सही से करने पाऊगे तुम अगर बहुत ही इंडिलिजन्ट होगे तभी तुम सही लड़की चूस करपाऊगे और हमबर्ड कहता है कि मैंने वो चूस की है ललीता में डेमोनी कॉलिटीज है और वो बहुत ही ब्यूटिफुल है ललीता में जो पावर है ये कोई भी देख नहीं सकता पर मैंने ये ढूम ली है ललीता का रूम हमबर्ड के रूम के सामने ही होता है रात में हमबर्ड अपनी बूप पर काम कर रहा होता है उसके टाइप राइटर का आवाज आता है तो ललीता आ जाती है हमबर्ड कहता है क्या मेरी वज़े से तुम सो नहीं पारे और वो अपनी writing बन कर देता है ललीता कुछ भी बोलती नहीं और नीचे आ जाती है फ्रिट्च से आइस्क्रीम निकालती है और खाती है यह सब हमबर नीचे आकर देख रहा होता है next day में देखता है कि हमबर अपने book पर काम कर रहा होता है तब ललीता उसके पास आती है तो कहती है कि उसे बहुत ही नीन आ रही है हमबड भी कहता है कि मुझे भी ऐसा ही लग रहा है ललीता पुछती है क्या तुम सो नहीं पाते है हमबड कहता है तुम्हें क्या बताओ मुझे नीन भी नहीं आती ललीता फिर डारेक्ली हमबर्ड के पास आजाती है और उसके लाप में बेट जाती है वो उससे बुश्ती है क्या मेरे गाल पर पिंपल है हमबर्ड केता है कि नहीं तुम तो मेरे लिए बहुत ही परफेक्ट हो जब दोनों बात कर रहे होते है तो भी ललीता की मदर का यानी की हेज का नीचे से आवाज आजाता है ललीता जल्दी से अपने रूम में चली जाती है ललीता हमबर्ड के लिए ब्रेकफास लेकर आती है तो कहती है कि प्लीज मौम को मन बताना मैंने तुम्हारे सब कुछ वेकंस खा लिये है यहाँ पर वो हमबर्ड से फिलर्ट कर रही होती है इसके बाद हमें दीखता है ललीता हेज और हमबर्ड यह सब जुला जुल रहे होते है यहाँ पर ललीता हमबर्ड के पास ही बेठी हुई होती है है इस शैंपेन पीरे होती है उसका ग्लास खतम हो जाता है तो चली जाती है ललीता हमबर्ट से कहती है कि मेरी मदर तुम्हें लाइक करने लग गई है तुम जो भी सब कहोगे वो मान लेगी ललीता फिर हमबर्ट को कहती है कि उसे कहो कि हमें लेक पर जाना है ललीता को इतना नहीं होते तो अंदर जली जाती है तो music लगाती है और dance करती है 하मडिट और his अब ये दोनों अकेले बैलकनी में है है his को इसे बात करनी है पर हमड़ इसमें इंटरस्टेंड नहीं है वो अंदर जाकता है और ललिद्धा जो डांस करी होती है यही देखने लग जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि यह तीनों लेक पर आये हुए है हेस आज बहुत ही रोमेंटिक होती है हमबट से कहती है कि मेरा एक सपना है कि हम सब एक घर में हमेशा के लिए रहे हेस को घर के काम का लोड आता है तो इसलिए वो एक मेर भी रखना चाती है हमबट बोच्ता है कि अगर तुम हमेशा के लिए मेर रहोगी तो वो कहा रहेगी हेस कहती है कि वो ललीता के रूम में रहेगी हमबट बोच्ता है कि ललीता फिर कहा जाएगी हेज कहती है कि जल से जल में उससे summer camp बेच दूंगी और उसके बाद विसे बोड़ी में डालने वाली हूँ इसके बाद ललिता हमें directly summer camp पर जाती हुई दिखती है हेज ने ललिता को कहा होता है कि हमबर्ड भी इसके लिए agree करता है ललीटा को बहुत ही heartbroken मैसूस होता है जब ललीटा यहाँ से जा रही होती है तो हमबाट अपनी खिर्की से इसे देखता है ललीटा गाड़ी से उतर जाती है और हमबाट के रूम में आ जाती है उसे गली लगाती है और किस करकर चली जाती है हमबड फिर ललिदा की रूम में आता है ललिदा के कपड़े हाथ में लेता है और उसके खुशबू लेता है हमबड को फिर एक मेट आकर हेज का लेटर दे कर जाती है इस लेटर में हेज ने हमबड को प्रोपोस किया होता है लेटर में लिखती है कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ अगर तुम यह नहीं चाहते तो तुम यहाँ से अभी चले जाओ क्योंकि उसका डील चुट जाएगा अगर वो फिर से हमबड को इस घर में देखीगी अब हमबड हमसे कहता है उसके दो विक्स बाद ही हम दोने ने शादी कर ली अगर उसने यह शादी नहीं की तो ललिता को फिर से कभी भी देख नहीं पाएगा यह ललिता के साथ रहने का उसका एक चांस है इसी वज़े से वो इसे एकसिप कर लेता है एक दिन हेज हमबड की रूम में आती है तो वो कुछ लिक रहा होता है एक ड्रावर देखती है जो लॉक्ट होता है यह हमबड से बुछती है कि इस ड्रावर में क्या है हमबड केता है कि मेरी कुछ सिक्रेट चीजे है इसके बाद हमबर्ड हमसे कहता है कि हेज मेरे साथ इंटिमेट होना चाहती थी पर हमेशा मैं उसे एग्नोर करता रहा पर के पास जाता है और नशे की दवाई लिकर आता है जो हेज के खाने में वो मिला देता है जिससे हेज जल्दी से सोज आया यानि कि उसके साथ वो कुछ करने पाया एक दिन हमबर्ड बाहर गया था और जब वो घर पर वापस आया तो हेज रूर रही थी हमबर्ड का ट्रॉर उसने ओपन कर लिया था हमबर्ड जो भी सब चीजे ललीता के बारे में हेज के बारे में लिखता था ये सब उसमें है हमबर्ड ने लिखा था कि हेज एक भैसी है इसी वज़े से वो रो रही है और हार्ट प्रोकन है वो हमबर्ड को गन्फरंट करती है और कहती है ये तुम एक मॉंस्टर हो कोई भी आदमी ये सब नहीं कर सकता अब उसे divorce चाहिए है इस केती कि अगर तुम चाहते हो तुम ये घर भी रख सकते हो पर जल सी जल दी मुझे divorce दे दो हमबर्ड को अब क्या करना चाहिए ये कुछ भी समझ में नहीं आता हमबर्ड कहता है कि हम कुछ ड्रिंक्स लेते है इसके बाद मैं तुमें सब कुछ समझाऊंगा हमबर्ड थोड़े टाइम में ड्रिंक्स बनाता है जब वो लीविंग रूम में आता है तो उसे एक call आता है इस call पर उसे पता चलता है कि उसकी wife मर चुकी है वो केता है कि मेरी wife तो घर में ही है जब वो देखने के लिए जाता है तो हेज वहाँ नहीं होती वो बाहर भागते भागते जाता है हेज के हाथ में लेटर्स थे जो पोस्ट करने वाली थी हमबर्ड के बारे में सब को चीज़े वो बता देने वाली थी पर ये करने से पहले ही रस्ता क्रॉस करते वक्त उसका एक्सिडेंट हो गया और वो मर गई हमबर्ड को हेज के लेटर्स मिल जाते हैं और वो जला देता है हमबर्ड अब बहुत ही खुश है क्योंकि उसके और ललीता की बीच में सिर्फ हेज थी और वो अब मिट चुकी है हमबर्ड फिर ललीता को लेने के लिए समर कैम आता है वहाँ की समर कैम की लेड़ी उसे कहती है कि ललीता को लेने के लिए चारली को में भेश दियो चारली और ललिता एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड है ये सुनकर हमबड को जरा जिलस में सुझता है ललिता हमबड को देखकर बहुत ही खुश है ललिता अपने मदर के बारे में हमबड से पुछती है ललिता को पता नहीं है क्यों उसकी मदर मर चुकी है हमबड कहता है कि मदर बिमार है इसी वज़े से तुम्हें लेने के लिए नहीं आई गाड़ी में ललीता हमबड से कही थी है कि मैं तुमसे फैद फूल नहीं रही यानि कि दूसरे लटकों के साथ उसने बहुत सारी चीज़े की है ललीता कहे थी कि मुझे लगता है कि तुम्हें इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा हमबर्ड कहता है तुम्हें ऐसा क्यों कह रही हो ललीता बोलती है कि मैं कब से इस गाड़ी में हूँ तुमने अभी तक मुझे किस नहीं किया है हमबड फिर गाड़ी रोक लेता है और ये दुनों दूसरे को किस करते है तब वहाँ से एक पुलिस की कार आ जाती है यहाँ इस एरिया में एक चोर था जिसको ढून रहे है ललीता हमबड के लाप में बेटी हुई है यह देखकर पुलिस भी शर्मा जाता है और आगे चला ज जाती है यह आत्मी कहता है कि मेरा डॉक किसी को पसंद नहीं करता पर तुम उसे अच्छी लगती हो इसके बाद हमबड ललीता को उसके रूम में लेकर जाता है ललीता जब देखती है कि क्या हम दोनों एक ही बेड़ पर सोने वाले है अगर मदर को पता चला तो हम दोनों क कुछ हो सकता है पर यह बोल नहीं पा रहा हो था तो ललीता ही बोल देती है रात में जब दोनों डिनर कर रहे होते है तो डिनर टेवर पर ललीता कहती है कि मैं उस आदमी को जानती हूँ वही आदमी है जिसके डॉक के साथ ललीता बहले खेल रही थी ललीता कहती है कि एक में तुम्हें बता हो कि क्यां में मैंने क्या क्या था उब ikumरां इसके बाद हम지 सब को स्टोरी सुनें गए हमवर्ड स्मोक करने के लिए बाहर आ जाता है यहां पर उसे फिर रायटर दिखता है इस जो रायट्र इसका वोड़ा है क्विल्टी ग्विल्टी और हमबर्ड एक दुसरे से बात करते है जनरल वेदर के ऐसा है किस तरह का यह होटेल है इसके बारे में वो बात करते है पर हमबर्ड को हमेशा लगता है कि विल्टी उसकी डॉटर के बारे में ही बात कर रहा है यह जो आज ललीता के साथ है तो उसे वो ज़रा डर रहा है उसका क उसे कह रहा होता है, कि सब लोग को पता है, कि वो ललीता के साथ क्या करने वाला है, हमबड फिर रात में आकर ललीता की बेड़ पर ही सो जाता है, जब सुबह होती है, तो ललीता उसे किस करने लग जाती है, उसके कार में कुछ बात उसे कहती है, हमबड सप्राइस्ट होता ह वो कहता है, क्या तुमने ये सब चीज़े की क्या हैं पर, ललीता कहती है कि तुम सप्राइस्ट हो जाओगे, इसके बाद ये दोना ये दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते हैं, नेक सिन में ये ट्रैवल कर रहे हैं, हमबड हमसे कहता है कि जिस तरह से शिकारी किसी एनिमल का नहीं देता, उसे फिर वो सज बता देता है, ललीता राद में बहुत रोती है, वो हमबड को हेट करती है, पर थोड़ी देर में हमबड के पास आ जाती है, हमबड कहता है कि उसने मुझे फिर माफ कर दिया था, उसके पास कोई आप्शन में नहीं था, क्योंकि उसकी मदर म लेता था हमबड ने लालिता को ड्राइव कैसे करना है यह सब सिखाया हमबड कहता है कि मैं बहुत खुश था पूरे आकाश की खुश romantic मुंझे में रही थी मुझे मुझे पता था क्येश जो सब हो रहा है यह साही नहीं है श़िए पर इससे कुछ भी फरक numa पढ़ता था लेकर देता है ललीता की स्कूल बहुत ही open minded है ललीता को भी ज़्यादा पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है तो इस स्कूल उसे support करती है थोड़े दिन गुजर जाते हैं और इनका routine अच्छे से चल रहा होता है कुल में एक play होने वाला है जिसका पार्ट ललीता को बनना है पर मना ही लेती है हमबड ललीता को थोड़े से पैसे देता है कि अपने आप पर खर्च कर सके ललीता ये पैसे भी ज़रा बढ़ा लेती है एक दिन ललीता की टीचर ललीता के बारे में बात करने के लिए हमबड को बुलाते है वो ललीता को लेकर ज़रा चिन दी थे हमबड ब जो बहुत ही डिस इंटरस्टेड है, हमबर्ड थोड़ा सा हसता है पर अपने आपको कट्रोर कर लेता है, हमबर्ड कहता है कि मैं इसके बारे में उसे समझाऊंगा, एक दिन हमबर्ड को पियाणो टीचर का कॉल आता है, ललीता एक्चुल में उसके पियाणो के क्लासेस कर ही नहीं रही है हम्बर फिर ललीता को को बोसता है थोम्हारे classes केसे चल रहे है छेती है एकदाव मस्ट चल रहे है हमघाता है कि तुमने दो classes miss की है तुम कहा थि ललीता कहती है कि मैं मेरे friend के साथ थी वो play की tagary कर रहे थी हमघ इस सवर believe नहीं करता लीता से उसकी रेजर का नमबर लेता है ललीट आने जो कहा था उसके उपक्र दोट si निकल जाती है कि उसले में बहुत होधा हैं हम बर्ड को भी तूँ कर बहुत अच्छा लगता था कि यौनkि अफनीय जाना करते हैं कि उनका कोई पीछा कर रहा है यह लड़ीता को एक नोट भूर निकालने के लिए के लिए और उसपर नमबर हमबर्ड भी लगिदा को समझाता है कि तुम्हीं यंग हो और लोग तुम्हारा एडवनटेज लेना चाते हैं तुम्हें किसी भी स्टेंजर से बात नहीं करनी है और फिर से थोड़े दिन गुजर जाते हैं एक दिन यह जंगल से जा रहे हैं और फिर से हमबर्ड को लगता ह कि उनका कोई पीछा कर रहा है हमबड एक जगा पर गाड़ी रोक लेता है उनकी पीछे भी जो उसका पीछा कर रहे थी एक गाड़ी भी रोक जाती है हमबड गाड़ी से बाहर निकलता है और उस गाड़ी के सामने चलने लग जाता है जो उनका पीचा कर रहा था वो जल्दी से गाड़ी रिवर्स में लेता है और वहाँ से भाग जाता है आगे चल कर हमबर्ड फिर से लिलिता को कहता है कि उसे वो कागस दे जिस पर उसने नमबर प्रेट लिखी हुई थी पर ललिता ने इस पर जिंगम जिटका दिया था और गाड़ी का नमबर इस कागस पर नहीं है हमबर्ड बहुत इचिर जाता है और ललिता को स्लैप करता है ललीता रोते रोते गाड़ी से बाहर निकल जाती है ये उस पर बहुत नाराज है पर हमबड उसके पास आता है और उसे सौरी कहता है एक टाउ में हमबड और ललीता एक मॉटल में रुखती है हमबड कुछ फ्रोट से गरा लेने के लिए बाहर जाता है जब वो वापस आता है तो ललीता को पैश देखता है यह ज़रा डायटी होते है तो हमबड कहता है कि मुझे पता है कि तुम कहीं बाहर जाकर आई हो ललीता इस पर कुशी बोलती नहीं यह सब वो डिनाई कर देती है हमबड ललीता को जो भी सब पैसे देता था ये सब वो सेव करकर रखती थी हमबड उससे पुछता है कि ये सब पैसे तुम क्यों सेव कर रही हो पर ललीता इस पर कुछ भी बोलती नहीं इन पैसों को लेकर इन दोनों में जगड़ा हो जाता है हमबर्ट को लगता है कि ललीता उसे छोड़ कर भाग जाना चाती है इसके उसे रात में बुरे सबने भी आते है फिर इसे ट्राइवल करने लग जाते है पर ललीता की तब्यद ज़रा खराब हो जाती है यह ज़रा वाइरल इंफेक्शन है तो ललीता को होस्पिटर में भरती करवा देता है रात भर ललीता को यही रुकना पड़ेगा तो डॉक्टर हमबर्ट को कहते है कि तुम अब घर चले जाओ तुम यहां रुके भी तो तुम उसे मिलनी पाओगे क्योंकि वो बिमारी तुमें भी हो सकती है हमबर्ट अगली सुबा फिर सो हस्पिटर में कॉल करता है ललीता कैसी है यह वो पुछता है भाकी नर्स कहती है कि उसके अंकल आये थे और उसे लेकर चले गए हमबर्ट बहुत ही डर जाता है कहता है कि एसा कैसे हो सकता है हमबर्ट फिगर आउट करता है कि उनका जो पीछा कर रहा था वही ललीता को लेकर चला गया है भागते भागते हो हस्पिटल में आता है और डॉक्टर को मारने लग जाता है उसे लगता है कि हस्पिटल ने मिलकर ये चाल चली है हमबर्ट फिर ललीता को ढूनने लग जाता है अलग-अलग शहर में हो जाता है अलग-अलग मौटेल चेक करता है हॉस्पिटल से डिस्चार्ज लेते वग जो आदमी ललीता को लेकर गया था उसने अपना नाम और अपनी साइन दी थी तो अब हमबर्ट को उसके हैंड रैटिंग पता है हमबर्ट अलग-अलग सिटीज में जाकर वो उसकी हैंड रैटिंग ढूनता है मौटेल के रेकॉर्ड चेक करता है उसे हमेशा से पता जल जाता है कि इस मौटेल में ललीता और वो आदमी रुके थे हंबड हमसे कहता है कि ललीटा को ढूरने के लिए उसने पूरे दो महेने लगाए पर फिबी उसे ढूरनी पाया अब इसके बाद डिरेक्ली तीन साल गुजर जाते हैं हंबड को एक दिन ललीटा का लेटर मिलता है इस लेटर में ललीता लिखती है कि अब उसके शादी हो चुकी है वो अपने हस्बन के साथ रह रही है और उसे बेबी होने वाला है ललीता को कुछ पैसु की जरूरत है जो हो माग रही होती है उसका एड्रेस भी उसने लिखा होता है हमबड अब ललीता से मिलने के लिए निकल पड़ता है वो अपने साथ एक गन मिलेता है टागे प्रैक्टिस करता है जो ललीता को उससे जुदा करकर लेकर गया था उससे उसे बदला लेना है फाइनली वो ललीता के पास भूर चाता है हमबड ललीता के husband को देखता है ये वो आदमी नहीं है जो उनका पीछा कर रहा था हमबड उसे बात नहीं करना चाहता हमबड ललीता से बुच्छता है कि हो कौन था ललीता गई थी है कि क्या तुम्हें अभी भी पता नहीं है ललीता जिसके साथ गई थी वो क्विल्टी था ये वही वाइटर है जो पहली बार मौटे में इनी मिला था जिसके कुत्ते के साथ ललीता खेल रही थी ललीता इस आदमी से एट्रेक्टेट हो गई थी इसे वज़े से उसके साथ वो चली गई थी ललिता फिर कहती है कि वो बुड़ा आदमी था वो sexually active नहीं था पर उसे छोटी लड़कियों की फिल्म बनाना अच्छा लगता था वो मुझे भी वही काम करवाना चाहता था इसलिए मैं वहाँ से भाग गई इसके बाद वो दूसरे लड़के से मिली और उससे उसने शादी कर ली हमबट फिर ललिता को कहता है तुमें जो पैसे में देने वाला हो यह तो तुमें मिलने वाले है पर इससे पहले मैं तुमसे कुछ क्वेशन पूछना चाहता हूं क्या तुम फिर से मेरे साथ रहना चाहती हो अगर ललिता उसके साथ रहेगी तो उससे सब कुछ देना चाहता है उसके बहुत ही प्यार में है कि वह ललिता से कहता है ललिता बोलती है कि मैं कभी भी तुमारे प्यार में नहीं थी मेरे पास कोई option नहीं था इसे वज़े से मैं तुम्हारे साथ द्रे रही थी ललीता को सिर्फ thousand dollars चाहिए थे पर हमबड उसे four thousand dollars दे देता है हमबड हमसे कहता है कि ललीता कैसे भी हो अगर वो मुर्जा भी जाए फिर भी उससे हमेशा प्यार करता रहूंगा कभी भी वो उसे भुला नहीं पाएगा हमबर फिर से हमें गाड़ी में दिखता है और वो इंजोड हो चुका है हमबड हमसे कहता है कि ललीता के साथ मैंने जो भी सब किया वो सब जीजो को में regret करता हो ये सब करने के लिए वो शर्मिंदा है पर लास्ट टाइम लरीता को मिलने के बाद उसने जो किया वो उसे रिग्रेट नहीं करता इसके बाद वो डारेक्टली क्विल्टी जो राइटर था उसके पास पहुच गया क्विल्टी पर उसने गन लगाई और पुछा क्या तुम मुझे पहचानते हो क्विल्टी उसे पहले पहचान नहीं पाया और उसने कहा कि तुम वही होना स्टेफ फाजर क्विल्टी इसे सीरेसली नहीं ले रहा था अपना ड्रिंग ले रहा था, सिगर्ट पी रहा था फिर हमबर्ड ने एक्जामीन पर गोली चलाए क्विल्टी फिट डर गया क्विल्टी बोला कि मैंने उसके साथ कुछ भी गलत नहीं किया है मैं वैसे भी कुछ लटकियों के साथ कर नहीं सकता हमबर्ड उसे मार सकता है तो क्विल्टी उस पर जबग पड़ता है हमबर्ड फिर से कंट्रोल में आ जाता है क्विल्टी कहता है कि तुम भी इतने सीधी नहीं हो तुमने भी उसके साथ गलत ही चीज़ी की थी तुम्हें क्या लगता है कि अगर तुम परफेक्ट होते तो मेरे साथ आती यह दोनों फिर से जगड़ा करने लग जाते है और हमबर्ड क्विल्टी को मार देता है मुवी के फर्स में हमने देखा था कि गाड़ी में हो इंजोर्ड है पर यह खुन क्विल्टी का था उसका पीछा पुलिस कर रहे है आगे चल कर वो गाड़ी ठोक देता है और एक माउंटन के पास आता है यहाँ पर एक गाव है जहाँ बच्चे खेलनी की आवाज आती है हमबर्ड हमसे कहता है कि मुझे बच्चों की आवाज है पर मुझे वो अच्छी नहीं लगी उस आवाज में ललिता का आवाज नहीं है ललिता अब उसके साथ नहीं है इसके बाद हमें बताया जाता है कि हमबर्ड को पुलिस ने पकड़ लिया था जब वो प्रिजन में था तब उसे एक बिमारी हो गई और 16 नोवेंबर 1950 में वो वही मर गया ललिता प्रिनन थी पर उसकी एज कम है तो उसी साल क्रिस्मस में 1950 में वो चाइल्ड को बर्द देते देते मर गई यहीं मूवी एंड हो जाती है अब अगर हम इस मूवी के कैरेक्टर के बारे में यानि कि हमबर्ड के बारे में बात करें तो यह से मूवी हमबर्ड के point of view से है मैंने आपको पहले ही बताया था कि आदमी जब अपनी स्टोरी सुनाता है तो अपने flaws किसी को भी नहीं बताता इससे तरीके से जब यह स्टोरी चल रही थी तब मूवी में हमें दिखता है कि ललिता उसे flood कर रही थी पर ही क्या सच-फूच में हुआ था यह हमें जानने का कोई भी तरीका नहीं है अगर हम इसे objectively देखे तो ललिता की मदर मर गई थी ललिता के पास कोई भी option नहीं था तो इसलिए उसे हम बट के साथ रहना पड़ा एक तरह की ललिता की kidnapping ही उसनी की थी आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो बिलिता वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आते रहे तो तो बिलिता चैनल को सब्स्राइब कर देजिए और बेल नोटिविशन आइकन दाबने मत भूले फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये